जोन पूर्व का रड में जो है मोधी जी तुप कुद गए हैं अमिसा आ रहा हैं योगी जी कला रहा है तो कैसे देखना सोफिं कैसे सामना करेंगे अब योगी जी करेंगे जी सामना आपको खुद समझ में आता होगा कि हर यहां की भी पब्लिक से आप पता करेंगे तो सब लोग पूरी तरह से उनको जुमले बास कह रहे हैं अब योगी जी कितना समाल पाएंगे जब पूरा उनका देश की जितनी भी नेता है भारती जंता बाटी के तो सारे के साल पाटी के भ्रष्टाचारी निता है उनको अपनी पाटी में लेने का काम कर रहे हैं तो जनता इस चीच को समझ चुकी है आप 73 लोग सबाद जौनपूर की बात करेंगे तो यह चीज बताएं मैंने बारवार कहां हूं कि योगी जी इसमें क्या कर सकते हैं यहां की जनता ड सब्सक्राइब करेगा सारी जनता यहां नकार रहे हैं और गंणा किसान को पसंद कर रहे हैं सब को लग रहा है कि किसान है तो देश का भला होगा इसलिए मैं किसान का बेटा होने के नाते गंणा किसान चुनाव चिन लेकर आया हूं आज इस सभाब में बैठा हूं सारे प जो भाई किसान हैं मैं तो सबसे पहले इन किसानों को का मैं जीतू यहारूं 60 साल के उपर के जो किसान हैं उनको पेंशन दाने का देने का काम मैं अपनी पार्टी के तरफ से करूँगा मेरी पार्टी रजिश्टरे पूरे देश में हमारे चुनाओ लट रही है और मैं ये कहा उनको कि एक साल में यूरिया पुरी तरह से फ्री करने का काम करूँगा किसानू के लिए मैं ये कहा हूँ नौजवान हैं जो उनको रोजगार देने का काम करूँगा मैं ये कहा इनको कि जो गन्ना मिल बंद है साह गंज में उसको खुलवाने का काम करूगा मैं ये भी कहा इनको कि जो ओवर्वरिज है जहां पर ट्राफिक की समस्या होती है उसको ओवर्वरिज में कनवर्ड करने का काम करूगा मैं यह कहा कि इंडिया लेबल पे भारती अस्तर पे जो यहां का खिलका मैदान नहीं है जो उन पर हो लाने का काम करूँगा इसले उन ताल यहां